तो यहाँ पर दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने एमआई के या रेडमी के किसी भी मोबाइल में जो आपके ऐप्स हैं ऑटो क्लोज हो जाते हैं या बैकग्राउंड में रन करना बंद कर देते हैं, तो आप उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो। कंप्लीट जानकारी के साथ मैं आपको बताने वाला हूं, तो आपने इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर से देखना है। तो यहाँ पर दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं। यहाँ पर आपको मैं स्टेप बाय स्टेप सारा कुछ बताने वाला हूँ, तो आपने इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना है। सबसे पहले मैं आपको पहला स्टेप बताऊंगा, दूसरा, तीसरा, जितने भी स्टेप बनेंगे हम स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे ताकि आपके मन में कोई भी डाउट ना रहे। तो यहाँ पर दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर अपने फ़ोन की यहाँ पर सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और आपको चले जाना है ऐप्स में, ठीक है, ऐप्स में चले जाना है। एंड यहाँ पर दोस्तों आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, लेकिन आपको क्या करना है, यहाँ पर मैनेज ऐप्स के ऑप्शन में चले जाना है, ठीक है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक कर देते हो तो अभी मान के चलिए आपका कोई भी ऐप है जो बैकग्राउंड में ऑटोमेटिकली बंद हो जाता है, तो उसको आपने यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मैं यहाँ पर व्हाट्सएप को सेलेक्ट कर रहा हूँ, तो मैं व्हाट्सएप को ओपन कर लूँगा। ओपन करने के बाद दोस्तों मेरे पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अभी यहाँ पर मुझे एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है ऑटो स्टार्ट का, तो बाय डिफ़ॉल्ट हो सकता है आपके मोबाइल में ये बंद रहे, लेकिन आपने इस ऑप्शन को ज़रूर से ऑन कर देना है, ठीक है, ओके कर देना है। एंड इसको ऑटो स्टार्ट पर ही रखना है, क्योंकि जब भी आपका फ़ोन बंद करके कोई चलाएगा या रीस्टार्ट करेगा तो ऑटोमेटिकली ये ऑटो स्टार्ट हो जाएगा बैकग्राउंड में, ठीक है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है जो आपको ऑन करके ज़रूर से रखनी है। अभी दोस्तों यहाँ पर आप एक और ऑप्शन देख पा रहे होंगे कि बैटरी सेवर का ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। आपने क्या करना है, यहाँ पर क्लिक करना है। एंड यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे। आपको क्या करना है, यहाँ पर नो रिफ्रैक्शन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। अगर मान के चलिए मैं आपको यहाँ पर थोड़ा समझा देता हूँ। अब दोस्तों मान के चलिए आप यहाँ पर क्लिक कर देते हो तो क्या होगा, जो ऐप है ऑटोमेटिकली 10 मिनट के अंदर बैकग्राउंड से हट जाएगा, मतलब वो काम करना ही बंद कर देगा। तो आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, लेकिन आपने आंख मीच कर यहाँ पर सबसे ऊपर वाला ऑप्शन क्लिक कर देना है, ठीक है, नो रिफ्रैक्शन पर। अभी दोस्तों चाहे आपका जो टारगेट वाला बंदा है, चाहे ये वाला बंदा है जिसके फ़ोन में मैं सारा कुछ कर रहा हूँ, चाहे ये पावर सेविंग मोड ऑन कर दे, तब भी यहाँ पर ये जो है बैकग्राउंड में ऐप्स वर्क करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों इन ये छोटी छोटी सेटिंग है ना जो आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली हैं किसी भी ऐप को चलाने में, ठीक है। तो ये ये जो दो सेटिंग मैंने आपको बताई हैं बहुत इंपॉर्टेंट थी। अभी मैं आपको और भी सेटिंग बताऊंगा, वो इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो अभी दोस्तों मैं आपको दूसरा मेथड बता देता हूँ। उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर बैक चले जाना है, बैक जाना है, फिर से बैक जाना है और यहाँ पर आपको मेन सेटिंग में आ जाना है। देन आपको क्या करना है, अभी अबाउट फ़ोन में चले जाना है। एंड यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अभी आपको क्या करना है, यहाँ पर थोड़े ऑप्शन फाइंड कर लेने हैं, जैसे MIUI version. यहाँ पर अगर आप लगभग 3 से 4 बार क्लिक करोगे तो आपको एक डेवलपर ऑप्शन मिलेगा। वो डेवलपर ऑप्शन मैंने ऑलरेडी यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है कि मैंने ऑलरेडी एनेबल कर रखा है। तो आप यहाँ पर जब से चार पाँच बार क्लिक करोगे तो आपका डेवलपर ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, डेवलपर ऑप्शन ले आना है एंड यहाँ पर आपको सर्च बॉक्स पे टाइप कर देना है डी ई वी ई, ठीक है। इतना टाइप करना है और आपके सामने डेवलपर ऑप्शन आ जाएगा सबसे ऊपर। एंड आपको क्या करना है, इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपने इसको ऑन कर लेना है। अगर ये ऑफ रहेगा तो आपने इसको ऑन कर लेना है एंड ओके दबा देना है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों अभी आपको क्या करना है, सबसे नीचे चले जाना है। सबसे नीचे चले गए आप। नीचे जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, ऊपर जाना है, थोड़ा स्क्रॉल करना है एंड यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा बैकग्राउंड प्रोसेसिंग लिमिट का। तो आपने यहाँ पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर दोस्तों आपको तीन या चार पर क्लिक कर देना है। मेरा रिकमेंडेशन रहेगा कि आप तीन पर क्लिक कर दीजिए, ये बेटर रहेगा, ठीक है। इतना करने के बाद दोस्तों अभी क्या होगा, आपको जो बैकग्राउंड में पावर जो होती है थोड़ी सी ज़्यादा जाएगी, इतनी भी ज़्यादा नहीं जाएगी, टेंशन लेने वाली बात नहीं है। लेकिन आपके जितने भी ऐप्स हैं अच्छे से वर्क करेंगे जिन पर भी आप यहाँ पर सेटिंग करोगे ये वीडियो के द्वारा, ठीक है। तो अभी दोस्तों इतना सेटिंग कंप्लीट करने के बाद स्टेप नंबर थ्री में हम क्या करेंगे, यहाँ पर बैक जाएंगे, पूरा टोटली बैक आ जाएंगे और आपको यहाँ पर मेन जो ऑप्शन आपके ऐप्स होते हैं वहाँ पर आ जाना है। एंड दोस्तों आपको यहाँ पर एक चीज़ देखने को मिलेगी, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। एम आई के फ़ोन में आपको सिक्योरिटी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये जो सिक्योरिटी है आपको क्या करना है, इसको यहाँ पर टैप करना है। टैप करने के बाद ऐप इन्फो में आना है और यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, इसको पहले तो फोर्स स्टॉप कर देना है, ठीक है। इसको फोर्स स्टॉप कर देना है एंड यहाँ पर दोस्तों एक बार फिर से आपको जाना है ऐप इन्फो में एंड क्लियर डाटा कर देना है, इसका सारा जितना भी है डाटा क्लियर कर देना है, ठीक है। एंड फिर से जाना है आपको यहाँ पर ऐप इन्फो में एंड यहाँ पर दोस्तों आपको ऐप परमिशंस में चले जाना है। यहाँ पर जाने के बाद दोस्तों ये जो अलाउ कर रखी हैं परमिशंस, इनको आपको क्या करना है, यहाँ पर डिफ अलाउ कर देना है। फॉर ये डिफ अलाउ होंगी नहीं यहाँ पर, लेकिन कई कई फ़ोन्स में ये हो जाती हैं, तो आप एक बार देख लेना। अगर आपके ये डिफ अलाउ होती हैं तो आप कर देना, अगर नहीं होती तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर ये जो है सिक्योरिटी, ये भी कई बार ऐप्स को बंद कर देती है, जो भी पीछे जो बैकग्राउंड होते हैं ये स्कैनिंग वगैरह कर लेती है, इनके कारण भी ये प्रॉब्लम देखने को मिल जाता है आपको, ठीक है। तो आपने क्या करना है, यहाँ पर सेटिंग में जाना है एंड यहाँ पर दोस्तों आपको जो भी हैं चीज़ें उनको बंद कर देना है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया जो परमिशन है उनको आपने बंद कर देना है, ठीक है। हो सके तो आप अगर इसको अनइंस्टॉल करना चाहें तो अनइंस्टॉल भी कर सकते हो। उसका वीडियो मैं आपको अगली वीडियो में बता दूंगा कि कैसे इसको आपने अनइंस्टॉल करना है। अभी दोस्तों आपको लास्ट स्टेप बताने वाला हूं जिसके कारण आपका ये जो प्रॉब्लम है बहुत बार देखने को मिलता है। आपको क्या करना है, जितने भी फालतू के ऐप पड़े हुए हैं, जैसे ये फ्लिपकार्ट पड़ा हुआ है, जो भी आप ऐप यूज़ नहीं करते, ठीक है, आपको शक है कि ये ऐप आप यूज़ नहीं करते, तो आप इसको क्या कीजिए, इसको अनइंस्टॉल कर दीजिए सिंपल से। आपका जितना भी स्पेस है ना आपको क्लीन करके रखना है, तब भी ये प्रॉब्लम आपका दूर हो जाएगा। तो ये अगर चार ट्रिक आप यूज़ कर लेते हो ना दोस्तों, तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी अपने ऐप्स को चलाने में। क्योंकि अगर आपका फ़ोन फुल रहेगा, स्पेस फुल रहेगी, तो आपको क्या होगा, आपके ऐप जो होंगे बंद हो जाएंगे बार बार और आपको फिर से उनको रीस्टार्ट वगैरह करना पड़ेगा।
तो ये प्रॉब्लम्स जो हैं इन चीज़ों के कारण देखी जाती हैं। अगर आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। बाकी परमानेंट सॉल्व होने चाहिए, क्योंकि मैंने ये ट्रिक बर्फ़ों से इस्तेमाल किए हैं और मुझे इसके अच्छे रिजल्ट मिले हैं। तो उम्मीद कर रहे हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाइएगा।